जगन्नाथ मंदिर का खोला गया रत्न भंडार, मिले सोने और चांदी के अद्भुत आभूषण। कीमत और मात्रा जानकर रह गए दंग लोग। बीते कई दशकों से ये खजाना लोगों के लिए बना था बड़ा राज। अब उठा रात से पर्दा तो लोग बोले खजाने ने उड़ा दिया गर्दा। अभी हाल ही में जगन्नाथ मंदिर का खजाना खोला गया तो देखने वालों को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। मंदिर के इस रत्न भंडार में क्या क्या मिला, इससे पहले ये भंडार कब खोला गया था, इस मिले नए भंडार की कीमत क्या है, इन सभी प्रश्नों के हम आपको एक एक करके उत्तर देंगे, जिसे सुनकर आप भी हैरानी में पड़ जाएंगे। दरअसल उड़ीसा के पुरी में भगवान जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार को इसी रविवार यानी चौदह जुलाई को खोला गया। जानकारी के अनुसार जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार को इससे पहले साल उन्नीस सौ अठहत्तर में खोला गया था। उड़ीसा हाईकोर्ट की मंजूरी के बाद अब एक बार फिर से जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार को खोल दिया गया। इसको लेकर मीडिया के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक जगन्नाथ मंदिर के खजाने को खोलने के लिए राज्य सरकार ने ग्यारह सदस्यों की एक टीम का गठन किया था। इस ग्यारह सदस्यीय टीम में उड़ीसा हाईकोर्ट के जज विश्वनाथ रथ, जगन्नाथ मंदिर के मुख्य प्रशासक अरविंद पाथी, एएसआई अधीक्षक डीबी गडनायक और पुरी के राजा गजपति महाराज के एक प्रतिनिधि समेत कई लोग शामिल किए गए थे। इसको लेकर उड़ीसा मुख्यमंत्री कार्यालय से इस बारे में सोशल मीडिया एक्स हैंडल पर बयान जारी करते हुए लिखा गया कि भगवान जगन्नाथ की मर्जी पर उड़िया समाज ने उड़िया अस्मिता की पहचान के साथ आगे बढ़ने के प्रयास शुरू कर दिए हैं। आपकी इच्छा पर पहले जगन्नाथ मंदिर के चार गेट खोले गए थे। आज आपकी मर्जी के अनुसार छियालीस साल बाद मंदिर का रत्न भंडार खोला गया। जानकारी के अनुसार बारहवीं शताब्दी में बना जगन्नाथ मंदिर चार धामों में से एक है। भगवान जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार को आखिरी बार साल उन्नीस सौ अठहत्तर में खोला गया था, यानी साल उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद मंदिर के पास कितनी संपत्ति आई इसका किसी को कोई अंदाजा नहीं था। इसी कारण मंदिर की कुल संपत्ति को जानने के लिए रत्न भंडार खोला गया। ऐसा कहा जा रहा है कि जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार के रत्नों की सुरक्षा सांप कर रहे हैं। जानकारी के अनुसार भगवान जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार के दो कमरे हैं, जिनमें पहला आंतरिक खजाना और दूसरा बाहरी खजाना है। इस खजाने को लेकर मीडिया को बताया गया कि उड़ीसा के राजा अनंग भीम देव ने भगवान के लिए आभूषण तैयार करने के लिए दो दशमलव पचास लाख माधा सोना दान में दिया था। तो वहीं इस रत्न भंडार के बाहरी खजाने में भगवान जगन्नाथ का सोने का मुकुट और एक सौ बीस तोले के तीन सोने के हार भी मिले। वहीं आंतरिक खजाने में लगभग चौहत्तर सोने के आभूषण हैं, सभी का वजन लगभग सौ तोले से भी ज्यादा बताया जा रहा है। तो वहीं इस खजाने को लेकर एक अन्य रिपोर्ट कहती है कि भंडार में सोने, हीरे, मूंगा और मोतियों से बनी कई प्लेटें हैं। लगभग एक सौ चालीस से ज्यादा चांदी के आभूषण भी खजाने में रखे हुए हैं। तो वहीं इस मामले को लेकर जगन्नाथ मंदिर के मुख्य प्रशासक अरविंद पाधी ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि मंदिर के रत्न भंडार को दोबारा खोल दिया गया है। खजाने के भीतरी और बाहरी कक्षों में मिले आभूषण और दूसरी कीमती चीजों को लकड़ी के संदूक में रखा जाएगा। उन्होंने आगे बताया कि इन सभी संदूकों को एक सुरक्षित कमरे में रखा जाएगा। संदूकों की निगरानी के लिए सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। फिलहाल जानकारी के अनुसार खजाने में मिली चीजों की लिस्ट अभी तैयार नहीं की जाएगी। सरकार की मंजूरी मिलने के बाद इस काम को शुरू किया जा सकेगा। फिलहाल आपको ये खजाने वाले खबर कैसी लगी, इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.